मेरे प्रियो, प्रभु यीशु मसीह आपसे जितना प्रेम करके अपने आप को प्रतिदिन जो है आपसे प्रकट करके आता है ना, वो चंगा करने के रूप में और जो है तसल्ली देने के जैसे सर्वशक्तिमान के रूप में सारे समस्या को जो है हमारे जीवन में हल किया है। प्रतिदिन अपने आप को प्रकट किया। उसने कहा, डरो मत, मैं तेरे संग हूँ। प्रभु ने ऐसे अगुवाई की। उस यीशु मसीह को दिल में हमेशा बरकरार रखना है। ये यीशु तू मेरे साथ रहता है, उनसे कहना है। आपको प्रार्थना को ध्यान से वो सुनता है। प्रार्थना की सारी बातों के लिए परमेश्वर आपका उत्तर देता। आप कहते हैं मैं तो पापी हूँ, मेरे प्रार्थना को क्या प्रभु सुन सकता है? नहीं तो मुझे तो प्रार्थना करना कैसे करना करके मुझे मालूम नहीं है। सुंदर ढंग से प्रार्थना करने के लिए मुझे मालूम नहीं, ऐसे कहते हैं ना। ऐसे सुंदर ढंग से प्रार्थना करने के लिए जरूरत नहीं है। कैसे भी बुलाने से परमेश्वर सबकी प्रार्थना को उत्तर देता है। भजन 69वां अध्याय की 33वां वचन में, क्योंकि यहोवा दरिद्रों की ओर कान लगाता है और अपने लोगों को जो बंधुए हैं तुच्छ नहीं जानता। दरिद्रों की जो है वो कान लगाता, बंधुओं को वो तुच्छ नहीं जानता। जी हाँ, जब कभी आप बुलाते हैं आपकी प्रार्थना को प्रभु तुच्छ नहीं जानता। तुम्हारी प्रार्थना को नहीं सुनूंगा, तुम जाओ मोहन लाज़रस के पास, ऐसे प्रभु कहेगा नहीं, तुम बुलाओ मैं उत्तर देता हूँ। दीन दरिद्रों की प्रार्थना को सुनता है। एक बार यरीहो के शहर में यीशु जा रहा था। वहां एक अंधा बैठ के भीख मांग रहा था। वो परमेश्वर की आने की इस चर्चा को सुना। इस व्यक्ति के बारे में पूरे गांव वाला जानते हैं ताकि अंधा है, जन्म से ही अंधा है। तब यीशु के बारे में इस अंधा सुना तो उन्होंने पुकारा, ये यीशु तू मुझ पर दया कर। लेकिन सबों ने देखा है और चिल्ला कर कहा, ये भीख मांग, चुप हो जाओ। यीशु इतना महान प्रभु है, वो जो है अपने काम से व्यस्त में वो जा रहे हैं, तुम्हारा कुछ काम नहीं है, तुम शांत हो जाओ करके सब लोग उसको ताड़ना दिए। लेकिन किसी की वो न सुना। वो चिल्ला के यीशु के बुलाने लगा। यीशु आवाज सुन के वहां रुका। लिखा हुआ है यीशु वहां ध्यान दिया। यीशु ने उस आवाज को सुनकर कहा, कोई मुझे पुकार रहे? लोगों ने कहा नहीं, लेकिन यीशु ने कहा एक की आवाज है। तब देखा इस भीख मांग की आवाज। सब लोग ने कहने लगा, इस भीख मांग का दूसरा काम नहीं है, आप तो चलते बनिए करके यीशु को सब लोग ने कहने लगा।
सब लोग ने सोचा था इस अंधा व्यक्ति करके सब उसको तुच्छ जानने लगे, लेकिन यीशु जो है ऐसे नहीं किया। यीशु उसकी आवाज को तुच्छ नहीं जाना। यीशु उस आवाज की आदर सम्मान किया। यीशु ने कहा उसके बुला कर आओ। वो आने के बाद उनसे यीशु ने पूछा, तुम्हें क्या चाहिए? परमेश्वर ने उसकी विनती को सुन के उनको दृष्टि को दिया। खुद के बारे में आप ऐसे सोच रहे हैं ना, मैं इतना कंगाल हूँ, मुझे सब तुच्छ जानते हैं, ऐसे कहते हैं ना, लेकिन यीशु आपसे प्रेम करता, आपको तुच्छ नहीं जानता है। और परमेश्वर ऐसे कभी भी नहीं कहता है तुम मेरे पास आओ, दंडवत करो और जो है इधर उधर जो है उलट उलट कर जाओ, ऐसे जो है नहीं कहता। तुम आओ, मैं तुमसे प्रेम करता हूँ, तुम्हारी प्रार्थना को कभी भी मैं तुच्छ नहीं जानता हूँ। इसलिए आज जो है तू मेरा बेटी के रूप में, बेटा के रूप में तू मुझे बुलाना करके प्रभु यीशु कहता है। और उनको बुलाना, यीशु तू मुझको मदद करना है, मैं निर्बल हूँ, ऐसे कहने से प्रभु मदद करेगा। दुआ करे, पिताजी मैं निर्बल हूँ, मेरे प्रार्थना को तू प्रभु आदर सम्मान करता, तुच्छ नहीं जानता। मेरी आवाज को, प्रार्थना को तू प्रभु तुच्छ नहीं जानते हुए आदर सम्मान करता है। ऐसे जो कोई आज प्रार्थना करते हैं उनकी प्रार्थना को सुन के तू उनको अद्भुत काम करना है। यीशु के नाम से प्रार्थना मांगता हूँ, आमीन, आमीन।